मेरे लिए पानी लेके आओ।
लाया दीदी।
वंशज, मेरे लिए कॉपी लेके आओ।
लाया दीदी।
वंशज, मेरी पेंसिल कहाँ है?
जब देखो दीदी बोलती रहती है, वंशज ये ले आओ, वो ले आओ।
वंशज, मेरा बैग कहाँ है?
अब मैं कोई भी चीज़ नहीं लाऊँगा दीदी, जब देखो मुझे तंग करती रहती हो। वंशज ये ले आओ, वंशज वो ले आओ।
मैं तुम्हारी बड़ी बहन हूँ। मैं जो कहूँगी तुम्हें करना होगा।
मैं ही हमेशा आपके काम क्यों करूँ? आप तो कभी मेरा कोई काम नहीं करती।
तुमने सुना है ना, जो जंगल का राजा होता है वो आराम से बैठता है।
तुम्हारे कहने का मतलब ये है कि तुम राजा हो।
हाँ, क्योंकि मैं बड़ी हूँ और तुम्हें मेरा कहना मानना होगा।
लगता है दीदी को आज एक कहानी सुनवानी पड़ेगी। तो बताओ दीदी, कहानी सुनोगी क्या?
हाँ हाँ, कहानी ज़रूर सुनूँगी।
तो फिर हो जाए एक कहानी।
शाम का वक्त था। शेरू राजा जंगल में बैठे-बैठे सोचने लगे, क्या बात है, आज कोई आज कोई दिखाई क्यों नहीं दे रहा? आखिर कहाँ गए जंगल के सभी जानवर? बहुत देर बाद शेर ने सोचा, क्यों ना मैं ही सभी जानवरों को बुलाकर अपना मन बहला लूँ। शेर ज़ोर-ज़ोर से दहाड़ने लगा और बोला, अरे सबके सब कहाँ चले गए? कोई जंगल में है या नहीं? लेकिन फिर भी कहीं से कोई आवाज़ नहीं आई। शेर फिर दहाड़ा। क्या हुआ? कहाँ हो सबके सब? अरे ओ विंकू खरगोश, ओ बंकू बंदर, ओ गप्पू हाथी, कहाँ हो सबके सब? कितनी देर से बुला रहा हूँ तुम सबको।
कोई मेरी बात का जवाब क्यों नहीं दे रहा?
तभी एक लोमड़ी हँसते हुए आई और बोली,
क्या बात है शेरू? आज गुस्से में नज़र आ रहे हो।
शेरू बोला,
जिम्मी लोमड़ी, जाओ जाओ, तुम जाओ अपना काम करो, मैंने तुम्हें नहीं बुलाया।
और फिर वो दहाड़ता हुआ जंगल के जानवरों को बुलाने लगा। लोमड़ी फिर हँसी और बोली,
कोई नहीं आएगा, चाहे तुम कितना भी दहाड़ लो।
शेर बोला,
क्यों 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 नहीं आएगा?
लोमड़ी ने कहा,
एक बात बताओ शेरू, तुम दिन भर बैठे बैठे करते ही क्या हो? हुँ? सभी जानवरों को परेशान करने के अलावा तुम्हारे पास काम ही क्या है?
शेर बोला,
काम ही क्या है? तुम कहना क्या चाहती हो जिम्मी लोमड़ी? मैं मैं परेशान करता हूँ। अरे जिम्मी, मुझे लगता है शायद तुम भूल गई कि मैं जंगल का राजा हूँ। इसलिए जैसा मैं कहूँगा, सभी जानवरों को मेरी बात माननी ही होगी।
लोमड़ी बोली,
हाँ हाँ जानती हूँ जानती हूँ। तभी तो सभी जानवर तुम्हारे आदेश पर दूर दूर तक तुम्हारे लिए रात का खाना बनाने के लिए जंगल के दूसरे कोने में गए हैं।
शेर खुश हुआ और बोला
अच्छा ये तो बहुत अच्छी बात है।
लोमड़ी बोली,
ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। दूसरों को आदेश देते रहते हो और खुद कुछ नहीं करते।
अरे जिम्मी, मैं राजा हूँ, राजा।
जैसे ही शेर ने ऐसा बोला, जिम्मी ने उसे चुप करा दिया और बोली,
बस बस, तुम तो रहने ही दो। अपने आप को शेर कहते हो, जंगल का राजा कहते हो। अभी दो दिन पहले जब बंकू बंदर का बच्चा बीमार हुआ था, जंगल के सारे जानवर मदद के लिए आए थे तो तुमने कहा था, जाओ जाओ, अभी मैं सो रहा हूँ, अभी मैं कुछ नहीं कर सकता। हाँ, ये कोई बात हुई भला? हाँ, देखो शेरू, ये अच्छी बात है कि जंगल के सभी जानवर तुम्हारा कहना मानते हैं, तुम्हारा काम करते हैं, पर अपने काम हम सबको स्वयं करने चाहिए। और जब कोई हमारे पास मदद के लिए आए तो हमें उसकी सहायता ज़रूर करनी चाहिए। अब जंगल के और जानवर अपना काम स्वयं करते हैं करते हैं कि नहीं?
हम्म।
और जब हमें किसी दूसरे की मदद चाहिए होती है तो हम उसकी सहायता भी करते हैं। और फिर तुम तो जंगल के राजा हो, सबसे बली हो, तुम्हें तो सबकी मदद करनी चाहिए चाहिए कि नहीं?
शेरू बोला,
हाँ, बात तो तुम सही कह रही हो।
लोमड़ी ने शेर को समझाया।
राजा वही है जो सबका ख्याल रखे, किसी को परेशान ना करे और जितना हो सके अपना काम स्वयं करे।
शेर को लोमड़ी की बात बहुत अच्छी लगी और उसने लोमड़ी से वादा किया कि वो अपना काम आगे से खुद किया करेगा। और जब भी उसकी प्रजा को उसकी ज़रूरत होगी, वो सबसे पहले सहायता के लिए आएगा। तो बच्चों, सबसे अच्छा राजा कौन? जो अपनी प्रजा की सहायता करे।
तो बताओ दीदी, बताओ, कैसी लगी कहानी?
हाँ कहानी तो बहुत अच्छी थी, पर एक बात बोलूं, जंगल का राजा तो सबसे बड़ा होता है।
लगता है तुम्हें अब भी समझ में नहीं आया।
अरे नहीं नहीं, मैं सब समझ गई।
तो अब ये बताओ कि तुमने कहानी से क्या सीखा?
तो मैंने कहानी से ये सीखा कि हम सबको मिलजुल के रहना चाहिए, हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए, लेकिन अपना काम हमेशा खुद करना चाहिए।
ये तो बहुत अच्छी बात कही आपने। तो आप ये बताओ कि अपने काम खुद करोगी ना?
हाँ हाँ मैं अपने काम अब से खुद करूँगी, पर जब मुझे ज़रूरत होगी तुम मेरी मदद करोगे ना?
हाँ, मैं मदद करूँगा।
और मैं भी तुम्हारी मदद करूँगी।
तो बताओ इस कहानी का क्या नाम रखें?
ये कहानी शेर पे थी और शेर जंगल का राजा होता है, इसलिए इस कहानी का नाम होना चाहिए अच्छा राजा कौन।
हाँ, अच्छा राजा कौन। तो दोस्तों,
आप भी अपने काम खुद किया कीजिए
और दूसरों को जब आपकी ज़रूरत हो
तो उनकी मदद किया कीजिए। तो दोस्तों, अब हम चलते हैं
अगली बार फिर मिलेंगे
एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्ते।
तब तक के लिए नमस्ते।
अभी आप सुन रहे थे उमंग बाल पत्रिका का ये अंश। कलाकार सुनील कुमार लोहिया, ध्वनियांकन बटिलांग लिंदो, आलेख, वाचन, निर्माण, निर्देशन और ध्वनि संपादन गीतिका उनियाल।